Mata ka Aanchal, शिवपूजन सहाय इसके लेखक हैं और इस पाठ से संबंधित एक संक्षिप्त जानकारी हम लेंगे, यानी कि शॉर्ट समरी समझेंगे, जिससे कि आपको पाठ जो है वो और भी अच्छी तरीके से समझ में आ सके। और लाइन टू लाइन explanation के लिए आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं, जिससे कि आपको पाठ भी जो है लाइन टू लाइन अच्छे से समझ में आ सके, जिससे कि आपको कोई भी प्रश्न पूछा जाए तो आप उसके उत्तर लिख सकने में सक्षम हों और आपको टर्म टू एग्जामिनेशंस के लिए बहुत हेल्प भी करेगा ये। तो शुरू करते हैं और एक समरी समझते हैं इस पाठ की। पाठ का सार। लेखक ने mata ka aanchal पाठ में शैशव काल के शैशवीय क्रियाकलापों को रेखांकित किया है। बच्चा जो गोदी में है, जो चल फिर तो सकता है लेकिन बहुत छोटा है अभी, और उसके जो क्रियाकलाप हैं उस काल के, उसके बारे में यहाँ पर वर्णन किया है, जिसमें माता पिता के स्नेह तथा शिशु मंडली, शिशु मंडली यानी उस छोटे बच्चे का जो ग्रुप है मित्रों का, उसके द्वारा मिलजुल कर खेले जाने वाले खेलों को सामने लाया गया है, उद्धृत किया गया है। लेखक ने स्पष्ट किया है कि शिशु का पिता उसके साथ भले ही अधिक समय बिताता हो, दोनों भले ही एक दूसरे के साथ अत्यधिक स्नेह करते हों, किंतु आपदाओं या फिर परेशानियों में वो माँ के अंचल में ही शिशु को शरण मिलती है। ऐसे समय में पिता से अधिक माता की गोद ही प्रिय और रक्षा करने में समर्थ प्रतीत होती है। यानी इस पाठ में लेखक जिस विषय को लेकर चले हैं उस विषय के माध्यम से पता चलता है कि बच्चा अपने पिता को कितना ही क्यों ना प्रेम करता हो, कितना ही ज़्यादा समय क्यों ना व्यतीत करता हो, अगर बच्चा डर गया है किसी भी वजह से या फिर उसे किसी चीज़ का खौफ है, उसे लगता है कि उसे सुरक्षा की ज़रूरत है और प्यार की ज़रूरत है, तो वो सिर्फ और सिर्फ माँ का अंचल ही देखता है। माँ के पास ही जाना वो ज़्यादा अधिक ज़रूरी समझता है और फिर वो माता की गोद ही उसको प्रिय लगती है और रक्षा योग्य भी लगती है। बचपन से पिता के साथ अधिक रहना। लेखक जो है वो बचपन से ही पिता के साथ बहुत ज़्यादा समय व्यतीत करते थे। माता से उनका सिर्फ दूध पीने तक का संबंध था। कहने का अर्थ यह है कि बच्चेपन में अपने जो है लेखक जो है अपने पिता के साथ इतना समय व्यतीत करते थे कि माँ के पास वो सिर्फ अपने दूध पीने के लिए आया करते थे। पिताजी नहा धोकर पूजा पर बैठते, साथ ही लेखक को भी नहला धुलाकर पूजा में शामिल कर लेते। माथे पर भभूत यानी कि तिलक लगाते, सिर पर लंबी लंबी जटाएं थीं, उन पर भभूत लगाने से लेखक जो है बमभोला बन जाया करते। यानी लेखक के बाल जो है जटाओं की तरह लंबे थे और पूजा में अपने पिता के साथ बैठने की वजह से लेखक के पिता जो हैं उनको तिलक लगा दिया करते, जिससे कि वो पूरे के पूरे भोलेनाथ लगते। पिताजी प्यार से उनको फिर भोलानाथ भी कहकर पुकारने लगे, जबकि लेखक का नाम था तारकेश्वरनाथ। मैं लेखक पिताजी को बाबूजी और माँ को मैया कहकर पुकारता था। पिताजी जो है वो रामायण का पाठ करते थे तो मैं उनके पास बैठकर आईने में अपना मुंह निहारा करता था। निहारने का मतलब होता है देखना।
पिताजी के देखने पर शर्मा कर आईना नीचे रख देता था और यह देखकर पिताजी भी मुस्कुरा देते थे। पिता के साथ ही उठना बैठना सब सारा समय ज़्यादातर जो है लेखक का पिता के साथ बीतता था। पिता अपने साथ ही बच्चे को भी नहला धुलाकर पूजा में शामिल कर लेते थे और पूजा में शामिल होने पर जब पिता रामायण का पाठ करते तो लेखक जो है वो शीशे में अपना चेहरा देखकर निहारते निहारते रहते और इस पर जब पिता देख लेते उनको ये प्रक्रिया क्रियाकलाप करते हुए तो फिर वो शर्मा के आईना नीचे रख देते। पूजा पाठ के बाद जो है पिता आटे की गोलियाँ बनाकर मछलियों को खिलाने गंगा किनारे जाया करते तो पिता जो है लेखक को भी साथ में अपने ही ले जाया करते थे। कहने का अर्थ है कि सारा समय जो है वो पिता के साथ बीता करता था। माँ के पास जो है वो सिर्फ दूध का नाता था। पिताजी की रामनामा बही और राम नाम की गोलियाँ। पिताजी पूजा पाठ के बाद अपनी रामनामा बही में राम राम लिखते थे। इसके बाद कागज के छोटे छोटे टुकड़ों पर राम नाम लिखकर उन्हें आटे की गोलियों में लपेट देते, फिर गंगा पर जाकर आटे की एक एक गोली फेंक कर मछलियों को खिलाते। उस समय मैं उनके कंधे पर बैठा होता था। पिताजी की गोली फेंकना देखकर मैं हंसा करता था। गंगा से जब लौटते तो पिताजी रास्ते में झुके पेड़ों की डालों पर बैठाकर लेखक को झुला देते थे। अब जब पूजा पाठ करने के बाद आटा आटों की गोलियाँ बनाकर राम नाम की जो पर्चियाँ बनाकर उसमें लपेट कर गोलियाँ बनाई जाती, फिर मछलियों को खिलाने के लिए गंगा किनारे जाते तो लेखक के पिता उनको अपने कंधे पर बैठा के ले जाते और वहाँ से लौटते वक्त वो पेड़ की डालों पर उन्हें झूला झुलाते। कभी कभी हमसे कुश्ती भी लड़ लेते थे और खुद नीचे गिर जाते और मैं उनकी छाती पर चढ़कर उनकी मूछें उखाड़ने लगता था। वो मूछें छुड़ाकर हँसते हुए मुझे चूम लेते थे। मुझसे खट्टा मीठा चुम्मा मांगते थे। मैं उनके सामने अपनी गाल कर देता था सामने। एक खट्टा चुम्मा और दूसरा मीठा चुम्मा लेते तो मूछें गड़ा देते थे। मैं झुंझला पड़ता था और पिताजी बनावटी रोना रोते और मैं खिलखिलाकर हंसने लगता था। बच्चे के साथ खेलने का जो ये तरीका है वो ज़्यादातर इसी तरीके से होता है। हर कोई ऐसा ही बच्चों के साथ खेलता है। पिता जो है ज़्यादातर ऐसे पिता जो है बच्चों के साथ खेलने में इन्वॉल्व नहीं होते, लेकिन पिता लेखक जिस ज़माने की बात कर रहे हैं उस ज़माने के हिसाब से बात हो रही है, तो लेखक के जो पिता है फिर भी अपने बच्चे के साथ बहुत ज़्यादा समय व्यतीत करते थे, लेखक ये बताते हैं। गोरस और भात का भोजन। पिताजी गोरस और भात को फूल के कटोरे में सान कर खिलाते थे। गोरस और भात, फूल के कटोरे का मतलब पीतल के बर्तन हुआ करते थे, उनके उन्हें फूल का बर्तन कहा जाता था। सान कर यानी मिलाना। तो पिता जो है उनको गोरस और भात मिलाकर कटोरे में खिलाया करते और माँ और खिलाने की हट करती। माँ कहती कि इसको अभी और भी खिलाओ। माँ पिताजी से कहती कि बच्चे को खिलाने का ढंग मर्द नहीं जानते। चार चार दाने का कौर देने से बच्चा समझता है कि बहुत खा लिया। बच्चे को भर मुँह खिलाना चाहिए। माँ खुद खिलाने लगती, फिर कहती कि महतारी के हाथ से खाने पर बच्चे का पेट भरता है। महतारी यानी कि माँ।
माँ खिलाती और कहती कि ये तोता के नाम का कौर है, ये कबूतर के नाम का कौर है, और ऐसे खूब खिला देती। तब पिताजी खेलने के लिए कहते और हम खेलने निकल जाते। माँ तेल की उपटन करती, तब तरह तरह के खेल। माँ जो है वो किस तरीके से तेल का उपटन करती लेखक को, ये भी बताया गया है पाठ में कि कभी माँ जब अचानक पकड़ लेती और मेरे सिर पर कड़वा तेल, कड़वा यानी कि सरसों का तेल जो है उसे कड़वा तेल भी बोला जाता है, डालकर सिर की मालिश करती। मैं छटपटाता और रोने लगता, पिताजी बिगड़ उठते, किंतु माँ उबट कर ही छोड़ती थी। बच्चों के शरीर को मजबूत करने के लिए ये तरीका होता है कि तेल मालिश किया जाता है और उपटन लगाया जाता है, जो कि लेखक की माँ भी करती। लेखक को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था क्योंकि उन्हें ये चीज़ अच्छी नहीं लगती थी और इसके लिए वो चिल्लाते भी और रोते भी, जिस पर पिता बिगड़ जाते थे। लेकिन माँ जो है किसी के ना सुनती और उबट कर यानी कि अच्छी मालिश कर कर ही छोड़ती थी। फिर माथे पर काजल की बिंदी भी लगाकर और चोटी भी गूंथती और चोटी में फूलदार लट्टू भी बांधती और रंगीन कुर्ता टोपी पहनाकर कन्हैया बनाकर तैयार करती और मैं सिसकता रहता। यानी लेखक को ये सब पसंद नहीं रहता और माँ जबरदस्ती ये सब करके ही छोड़ती और लेखक जो है रोते ही रह जाते। पिताजी गोद में उठाकर बाहर ले आते। जैसे ही बाहर आते और इंतजार करते हुए बालकों के झुंड को देखते ही मैं सिसकना भूल जाता। पिताजी की गोद से उतरकर बालकों के झुंड में मिलकर खेलने लग जाता और तरह तरह के नाटक करने लग जाता था। वहीं चबूतरे के एक कोने में सब खेल खेलते। पिताजी की नहाने वाली चौकी को लेकर उस पर सरकंडे के खंबे बनाते, कागज का टेंट लगाते, मिठाइयों की दुकान लगाते, मिट्टी के ढेलों के लड्डू बनाते, पत्तों की पूड़ी कचौड़ी, गीली मिट्टी की जलेबी, फूटे घड़ों के टुकड़ों के बताशे बनाते और दुकान सजाते। उन्हीं ठीकरों और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों के पैसे भी बनाते। हम बच्चों में से ही खरीदार भी बन जाते और हम में से ही दुकानदार भी बन जाते। यानी जो बच्चों का ग्रुप होता है उसी में ही दुकानदार भी है, उसी में खरीदने वाला भी है और इस तरीके से आसपास पड़ी हुई छोटी छोटी चीज़ों को इकट्ठा करके चीज़ें तैयार करके उसी से एक दुकान तैयार करते और ये उनका खेल तैयार हो जाता। थोड़ी देर बाद मिठाई की दुकान बंद करके घरौंदा बनाते। फिर मिठाई की दुकान बंद कर दी जाती और फिर घर घर खेलने लगते। रेत की मेड़ ही दीवार बनती, तिनकों का छप्पर, दातून के खंभे, दिया सलाई की पेटियों की किवाड़, दिया सलाई माचिस की डिब्बियों की पेटियों की किवाड़, पानी का घी बनता, बालू की चीनी, ऐसे ही घड़ों के टुकड़ों का प्रयोग कर जियोनार तैयार करते। हम ही बच्चे पंगत में बैठते भी। खाने का जो इंतज़ाम होता वो जियोनार तैयार करते खाने के लिए और बच्चे ही जो है पंगत में न्योता खाने के लिए बैठ जाते। यानी इनविटेशन मिलता है और लोग खाने आते हैं, उसी को पंगत में बैठना कहते हैं। पंगत में बैठ के, लाइन में बैठ के सबको खाना खिलाया जाता।
पंगत में धीरे से आकर बाबूजी भी बैठ जाते थे। फिर उनको बैठते देखते हम बच्चे घरौंदा बिगाड़ कर भाग उठते। बच्चे शर्मा जाते कि हमारे खेल में पिताजी भी किस तरीके से शामिल हो गए और इस तरीके से बच्चे अपना सारा घरौंदा जो है बिगाड़ कर भाग जाते। वह भी हंसते हंसते लोट पोट हो जाते थे और पूछते, फिर कब होगा भोज भोलानाथ, यानी कि अब कब फिर से फिर ये भोज करवाओगे तुम जब हम खाने आएंगे। बच्चों की बारात और खेती। कभी बच्चे बारात निकालते, कनस्तरों का तंबूरा बजता, आम की उगी हुई गुठली को घिसकर शहनाई बनती। और ये खेल जो है हर कोई खेलता है। जो आम के बीज होते हैं उनको घिस कर जो है उसको बजाया जाता है तो सीटी जैसी आवाज़ निकलती है और इसीलिए बच्चे भी जो है गुठली को घिस कर शहनाई बनाते हैं। हम में से कोई दूल्हा बन जाता, समधी आदि बन जाते। बारात जो है चबूतरे के एक कोने से दूसरे कोने तक जाकर लौट आती थी। जिस कोने पर बारात जाती थी उस कोने को आम के पत्तों और केलों के पत्तों से सजाया जाता था। लाल कपड़े से ढककर एक पालकी में दुल्हन बिठा दी जाती थी। बारात के लौटने पर पिताजी पालकी के कपड़े को ऊपर कर देते थे और हम हंसकर भाग जाते थे। और ये बच्चों का खेल होता और जैसे ही बच्चों के खेल में पिताजी शामिल होते, बच्चे जो है हंसकर खिलखिलाकर शर्मा कर भाग जाते थे। थोड़ी देर में बच्चों की मंडली जो है वो खेती भी करने के लिए जुटती। बस चबूतरे के एक कोने पर घिरनी गड़ जाती और नीचे की गली कुआं बन जाती। मूंज की पतली रस्सी बनाकर घिरनी पर चढ़ा चुक्कड़ बांध लटका दिया जाता। दो लड़के बैल बनते, पानी खींचने लग जाते। चबूतरा खेत बन जाता, कंकड़ बीज बन जाते। मेहनत से खेत जोते बोए जाते, फसल तैयार होती है, हाथों हाथ काट लेते हैं। उसी वक्त फसल बोई जाती है, वो फसल तैयार भी हो जाती है और हाथों हाथ काट भी लिए जाती है, फसल पक भी जाती है, क्योंकि ये बच्चों का खेल है। उसे एक जगह रख कर पैरों से रौंदते भी और मिट्टी के बने कसोरे से उसे औसाते भी। ये सारी प्रक्रिया है जो अनाज को साफ करने की होती है। मिट्टी के बने दियों के तराजू बनाए जाते, तौल कर राशि तैयार कर देते। बाबूजी पूछते, इस साल खेती कैसी रही भोलानाथ? हम सब राशि छोड़कर फिर भाग उठते। इस तरह खेल खेलते देखकर बटोही भी रुक जाते। बटोही यानी राह चलते लोग भी जो है रुक कर उनका खेल देखने लगते। पालकी को देख शरारत। अगर किसी दूल्हे के आगे पालकी को देख लेते तो खूब जोर से चिल्लाते थे, रहरी में रहरी पुरान रहरी, डोला के कनिया हमार मेहरी। एक बार ऐसा कहने पर एक बूढ़े वर ने, यानी कि एक बार ऐसे ही एक बारात जाती है जिसमें बूढ़ा वर होता है, उसको देखकर हम बच्चों को बहुत दूर तक खदेड़ कर ढेलों से मारा था। उस खूसट खबीस की सूरत देख लेखक को जो है अब तक याद है। ना जाने किस ससुर ने वैसा जमाई ढूंढ निकाला था। लेखक को आज जब वो चीज़ें याद आती है तो वो सोचते हैं कि किस आ, कौन सा ऐसा ससुर था जिसने अपनी बेटी के लिए ऐसा जमाई ढूंढा था।
वैसी शक्ल का आदमी हमने कभी नहीं देखा। जब मूसन तिवारी को चिढ़ाया गया, एक बार जोर की आंधी आई और हम सब आम के बाग की ओर दौड़ चले। आकाश काले बादलों से ढक गया, मेघ गरजने लगे, बिजली कौंधने लगी, ठंडी हवा सनसनाने लगी, पेड़ झूमने लगे और जमीन को छूने लगे। हम बच्चे चिल्ला उठे। अब प्राकृतिक माहौल जो है वो ये भी बता रहे हैं कि किस तरीके से बारिश का मौसम तैयार हो रखा है और उसी को यहाँ पर बताया है कि किस तरीके से आंधी का मौसम हुआ, हवा चल रही है, बादल हो गए हैं और फिर बच्चे चिल्ला उठते, एक पैसा की लाई बाजार में छितराई, बरखा उधरे बिलाई। लेकिन वर्षा नहीं रुकी, मूसलाधार वर्षा होने लगी, बारिश नहीं रुकी और लगातार बारिश होने लगी। हम पेड़ों की जड़ से सट गए। थोड़ी देर में वर्षा जब थमी, वर्षा थमते ही बाग में बिच्छू नजर आ गए। हम डर कर भाग चले। हम में से एक बालक बालक जो है बैजू, वो बहुत ढीठ था। हम भागे जा रहे थे, संयोग से रास्ते में मूसन तिवारी मिल गए। बैजू ने उनको चिढ़ाया और कहा, बुढ़वा बेईमान मांगे करेला का चोखा। हम लोगों ने भी उसी के सुर में सुर मिला दिए। यानी जैसी उसने ये पंक्ति बोली बैजू ने, बच्चों ने भी जो है इसके पीछे सुर में सुर मिला दी, यानी इसी पंक्ति को उसने भी दोहरा दिया। मूसन तिवारी हम लोगों के पीछे दौड़े। मूसन तिवारी को ये चीजें सुनकर गुस्सा आता है और वो बच्चों के पीछे भागते हैं उन्हें मारने के लिए, और हम अपने अपने घर की ओर भाग चलते हैं। हमारे ना मिलने पर तिवारी जो है पाठशाला गए और वहां से गुरुजी ने हमें पकड़ने के लिए चार लड़कों को भेज दिया। जैसे ही हम घर पहुंचे वैसे ही चार लड़के आधम के, बैजू तो भाग गया वहां से और मैं पकड़ा गया। गुरुजी ने मेरी खूब खबर ली, यानी जितनी खरी खोटी सुननी थी वो सब जो है लेखक सुनते हैं। फिर बाबूजी को जैसे ही पता चला वो पाठशाला दौड़े चले आए, मुझे गोद में उठाया, पुचकारा और मैंने रोते रोते आंसुओं से बाबूजी का कंधा जो है तर कर दिया, तर यानी कि गीला कर दिया। वे गुरुजी से प्रार्थना कर मुझे घर ले चले और रास्ते में साथ ही लड़कों का झुंड मिला, वे जोर से नाच और गा रहे थे। और इस तरीके से बारिश के मौसम में जब बच्चे बागों में फंस जाते हैं, पेड़ों से चिपक कर खड़े होते हैं, बारिश रुकने पर वो मूसन तिवारी को देखने पर बैजू जब उन्हें उल्टा बोलता है, गलत बात बोलता है, तो बच्चे भी नासमझी में उस बात को दोहरा देते हैं जिसके अच्छे अर्थ नहीं है। तो इस वजह से जो है इन सब चीज़ों में लेखक फंस जाते हैं। बैजू जो है वहाँ से भाग जाता है। पिता को जब पता लगता है तो पिता जो भागे भागे विद्यालय आते हैं और वहाँ से बच्चे को पुचकार कर घर ले आते हैं। और इस तरीके से लेखक जो है खूब रोते हैं। लेकिन रास्ते में जब बच्चों को देखते हैं, झुंड देखते हैं जो नाच गा रहे हैं, माई पकाई गरर गरर पुआ, हम खाई पुआ, ना खेलब जुआ। उन्हें देखकर हम रोना धोना फिर भूल गए। यानी लेखक जैसे ही अपने साथियों को देखते खेलते कूदते वो सारा रोना सिसकना फिर भूल जाते। जिस तरीके से माँ के उपटन करने पर वो रोते और पिता बाहर ले आते तो वो अपने मित्रों की मंडली को देखकर अपना रोना सिसकना भूल जाते हैं। वैसे ही अब भी हुआ जब उन्हें विद्यालय में टीचर से जो है उन्हें डांट पड़ती है और क्योंकि गलत काम होता है उनसे, तो पिता के पुचकारने पर और फिर रास्ते में आने पर बच्चों को फिर से देखना नाचते गाते हुए वो फिर से रोना धोना भूल जाते हैं।
बाबूजी की गोद से उतर गए और लड़कों की मंडली में फिर मिल गए और एक साथ मकई के खेत में घुस गए और चिड़िया उड़ाने लगे। एक भी चिड़िया हाथ नहीं आई। हमें चिड़िया उड़ाते देख गांव के आदमी हंसते हुए कहने लगे, चिड़िया की जान जाए लड़कों का खिलौना। फिर कहा, सचमुच लड़के और बंदर पराई पीर नहीं समझते। और फिर लोग जो है बोलते हैं कि बच्चे और जो बंदर हैं वो दूसरों की पीड़ा को नहीं समझते, वो बहुत शैतानी करते हैं और इनसे जो है कोई भी जीत नहीं सकता। तो यहाँ पर जो बताया जा रहा है, बच्चे जब चिड़िया पकड़ने जाते हैं तो चिड़िया की चाहे जान चली जाए लेकिन बच्चों का तो वो खिलौना होती है। चूहे के बिल से सांप निकलना। एक बार टीले पर चूहे के बिल को देखकर हम बिल में पानी उलीचने लगे। एक बार उन्होंने बिल देखा, उनको पता लगा ये चूहे का बिल है और उसको छेड़ने के लिए उस बिल में वो पानी को गिराने लगे। उससे चूहा तो नहीं निकला, सांप निकल आया। हम डरे और रोते चिल्लाते भाग चले, जहां तहां गिरे। इतना डर गए बच्चे कि वहां पर जैसे तैसे गिरते पड़ते वो अपने अपने घर पहुंचे। सारा शरीर लहू लुहान हो गया खून से, पैरों के तलवे कांटों से छलनी हो गए, पैरों में तलवों में कांटे ही कांटे चुभ गए। मैं घर की ओर भागा। बाबूजी औसारे में हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। उन्होंने बहुत पुकारा पर मैंने माँ की गोद में ही शरण ली। मैं उनके आंचल में जाकर छिप गया। माँ सब काम छोड़कर रो पड़ी और भय का कारण पूछने लगी कि बच्चे को एकदम से ऐसा क्या हो गया जो सीधा मेरे पास आ रहा है और रो रहा है इतना। कभी अंग भरकर यानी कि आ, बहुत ही सख्ती से जो है अपने गले लगाकर और बच्चे को पुचकारती है और कभी मेरे अंगों को अपने आंचल से पोंछकर चूम लेती है। बड़े संकट में पड़ गई। झटपट हल्दी पीस कर लगाती है। कोई भी घाव हो, हल्दी जो है उसका एक होम रेमेडी जिसे बोला जाता है वो है उपचार करने के लिए। जैसे कि बच्चे सांप देखकर जो है हड़बड़ा कर भागते हैं घर पे, पैरों में बहुत सारे कांटे चुभ जाते हैं, पत्थरों पे गिरने से लहूलुहान चोट लग जाते हैं। इस वजह से माँ जो है जल्दी से हल्दी ले आती है पीस कर उस पर लगाने के लिए। मैं साँ साँ करते हुए माँ के आंचल में जा छिप रहा था। घर में कोहराम मच गया, यानी चारों तरफ तहलका मच गया कि इसे क्या हो गया। सारा शरीर कांप रहा था, रोंगटे खड़े हो गए थे, आंखें खोलना चाहते थे पर आंखें खुल नहीं रही थी। मेरे कांपते हुए होंठों को देखकर माँ रोती और बड़े लाड से मुझे गले लगाती। इसी बीच बाबूजी दौड़े आए, माँ की गोद से मुझे लेने लगे, पर मैंने माँ के आंचल के प्रेम और शांति के चंदोवे को की छाया नहीं छोड़ी। कहने का अर्थ है बच्चा उस वक्त बहुत डरा था और उसको ऐसा उस डर से बचने की और अपनी रक्षा करने की जो एकमात्र जगह नज़र आ रही थी वो माँ की आ, माँ का माँ की जो गोद है और उसका जो आंचल है वही नज़र आ रहा था। पिता दौड़े चले आए चिंता में, बच्चे को खींचकर अपने आ, प्यार से उसको संभालना चाह रहे थे, लेकिन वो उस वक्त पिता की गोद उसे वो रक्षा देने वाली, महसूस कराने वाली नहीं लगी और माँ का आंचल जो है उसे बहुत सुरक्षा महसूस करा रहा था और प्यार दे रहा था। और इसके माध्यम से लेखक जो हैं वो यही समझाना चाहते हैं कि पिता के पास बच्चा कितना भी समय का क्यों ना व्यतीत करे, कितना ही ज़्यादा क्यों ना अपने पिता को वो प्यार करता हो, लेकिन बच्चे को अपनी सुरक्षा का भाव जो मिलता है वो अपनी माँ के आंचल में ही मिलता है। आई होप कि आपको ये पार्ट जो है यहाँ पर उसकी समरी जो है बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगी, जो आपको पार्ट भी समझाने में बहुत हेल्प करेगा और आपके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं इस पार्ट से संबंधित वो भी बहुत हेल्प करेगा। आपको लाइन टू लाइन explanation के साथ आपको क्वेश्चन आंसर्स भी जो हैं ऑलरेडी आपको चैनल पे अपलोडेड मिलेंगे, ज़रूर देखें, पढ़ें, समझें और टर्म टू एग्जामिनेशन को की भरपूर तैयारी करें। अगर वीडियो आपको हेल्प कर रही है तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी तरीके से चैनल के साथ बने रहें और भी वीडियोज़ के लिए। Thank you.